नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit kadel और आज रिव्यू करूंगा The vaccine war. Vaccine war को डायरेक्ट किया है Vivek Ranjan Agnihotri ने, जिन्होंने दी कश्मीर फाइल्स और दी ताशकंद फाइल्स जैसी हिट फिल्में बनाई थी। दोस्तों, the vaccine war is a brilliant film. It's a film which celebrates Indian scientist. It's a film which celebrate women of our country. It's a film which celebrates India. बहुत ही आला और बहुत ही उम्दा फिल्म बनाई है Vivek Ranjan Agnihotri ने। दोस्तों, ये फिल्म बेस्ड है कोरोना वैक्सीन के ऊपर में, जो भारत ने अपनी खुद की वैक्सीन बनाई थी उस पे। इस फिल्म को छह सात भागों में बांटा गया है। छह सात पार्ट इस फिल्म में दिखाए गए हैं। शुरुआत में जब को-, कोरोना कैसे आता है, जो कोरोना की खोज होती है, फिर जब इंडिया वैक्सीन बनाने के बारे में सोचती है, फिर जब इंडिया वैक्सीन बनाती है, फिर इंडिया जब वैक्सीन बनाने की ट्रायल करती है, वैक्सीन बनाने के बाद में उसको कैसे, अ, रेगुलेट करती है, कैसे उसका अप्रूवल होता है, और कैसे जो, अ, एक लॉबी थी, अ, इंडिया की और बाहर की, जो हमारे वैक्सीन के खिलाफ थी, जो प्रोपागेंडा फैला रही थी हमारे वैक्सीन के बारे में, इंटरनल एनिमीज, एक्सटर्नल एनिमीज, उस चीज को दिखाती है। तो छह सात भागों में इस फिल्म को बहुत ही बखूबी से, डिटेलिंग से और बहुत ही उम्दा रिसर्च के साथ Vivek Agnihotri ने पेश किया है। फिल्म में ऐसे कई सारे मोमेंट्स हैं जिसमें आपकी आंखें नम हो जाएगी, आप रो दोगे, और कई सारे ऐसे मोमेंट्स हैं जहां पे आपका छाती चौड़ा हो जाएगा, your chest will swell with pride. जब ये फिल्म खत्म होगी तो आप खड़े होकर तालियां मारोगे। जब ये फिल्म खत्म होगी तो आप हमारे देश के वैज्ञानिकों को सल्यूट मारेंगे। जब ये फिल्म खत्म होगी तो जो विमेन साइंटिस्ट है आप उनको सल्यूट मारोगे। इस फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे कोरोना वैक्सीन को बनाने के लिए हमारी विमेन साइंटिस्ट ने और जो मेल साइंटिस्ट भी थे, लेकिन खास तौर पे विमेन साइंटिस्ट ने, फीमेल साइंटिस्ट ने कितना योगदान दिया, उनके सेक्रीफाइसेस, उनके स्ट्रगल्स को दिखाया गया और बहुत ही बखूबी से दिखाया गया, बहुत ही आराम से दिखाया गया। सेवेंटी परसेंट साइंटिस्ट औरतें थी जिन्होंने कोविड का वैक्सीन कोवैक्सीन बनाया था और थर्टी परसेंट मेल थे। तो हर एक चीज को Vivek Agnihotri ने बहुत ही डिटेलिंग से, with powerful dialogues, with fast paced screen play and with utmost sincerity दिखाया है The vaccine War में। फिल्म में ऐसे कई सारे हाईलाइट्स हैं जहां पे आप तालियां मारोगे। खास करके क्लाइमेक्स का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें, अ, जो हमारे देश के साइंटिस्ट है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं ताकि दुनिया को बता सके कि हमारी वैक्सीन कितनी अच्छी है और जो भी फेक न्यूज हमारी वैक्सीन के बारे में फैलाया जा रहा है वो नकली है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो नाना पाटेकर है वो कन्फ्रंट करते हैं रायमा सेन को, जो कि एक पत्रकार है जिन्होंने एक टूल किट के जरिए देश को बदनाम करने के लिए, सरकार को बदनाम करने के लिए और हमारी वैक्सीन को बदनाम करने के लिए एक नैरेटिव सेट किया था। उन दोनों का, नाना पाटेकर का और रायमा सेन का एक कन्फ्रंटेशन सीन है। वो सीन देख के आप तालियां मारोगे। Such outstanding written scene, such outstandingly performed scene. Raima Sen ने भी और नाना पाटेकर ने भी काफी उम्दा काम किया है।
दोस्तों, हर एक एक्टर ने इस फिल्म में शानदार काम किया है, चाहे वो नाना पाटेकर हो जिनको नेशनल अवार्ड मिलना चाहिए, पल्लवी जोशी हो, super work she has done in the film. South Indian एक, एक कैरेक्टर है, साउथ इंडियन साइंटिस्ट का रोल निभाया है और क्या एक्सेंट पकड़ा है, क्या भाव है उनकी इस फिल्म में, जब आप देखोगे तो एकदम ऑथेंटिक लगेगा। एक मैडम और है, शायद उनका नाम है Giriraj Oak, I am sorry if I am pronouncing her name wrong, but इन्होंने भी शानदार काम किया है। हर एक एक्टर ने बहुत ही उम्दा, बहुत ही आला काम किया है और Vivek Agnihotri की डायरेक्शन को मैं सैल्यूट करना चाहूंगा कि इतनी इंपॉर्टेंट फिल्म को इन्होंने बनाया और विथ कन्विक्शन बनाया, विथ मैच्योरिटी बनाया और एक बहुत ही शानदार फिल्म इन्होंने बनाई। दोस्तों, जब ये फिल्म खत्म होगी तो आप सोचने पे मजबूर हो जाओगे और आप सोचोगे कि हमारे देश ने क्या क्या सहा था कोरोना पेंडेमिक के समय और हमारे साइंटिस्टों ने कितना बड़ा योगदान दिया था, कितनी मुसीबतें झेली थी और कितना सेक्रीफाइस किया था देश के लिए। और आप सब कलेक्टिवली हमारे साइंटिस्ट को सल्यूट मारोगे। ये औरतों को एम्पावर करती है। It's also a film which is a tribute to our mothers, it's a tribute to our female scientist of the country, without whom this task, this humongous task would not have been possible. Vaccine इनके बिना नहीं बनती, ये इस फिल्म में दिखाया गया है। मैं देता हूं the vaccine war को 4.5 स्टार्स। ये फिल्म की ओपनिंग थोड़ी कम हुई है, लगभग 2.5 से 3.5 करोड़ का ओपनिंग ये लेगी, लेकिन वर्ड ऑफ माउथ के साथ इसका जो बिजनेस है वो काफी अच्छा ग्रो कर सकता है। 12 करोड़ की पिक्चर है, अगर ये 30-40 करोड़ भी करती है बॉक्स ऑफिस पे तो ये एक सक्सेस मानी जाएगी। लेकिन जिसका जो मेरिट है इस फिल्म का वो बहुत ज्यादा है, तो 60-70 करोड़ 80 करोड़ का धंधा भी इस फिल्म का हो सकता है। Signing off, Sumit Kadel, thank you.